दोस्तों, TV इंडेस्ट्री की बहतरीन और खुबसूरत अदकारा क्रितिका सेंगर इन दिनों अपनी प्रेग्नेंसी की वजह से काफी जादा सर्ख्यों में छाइए हुई है। जी हाँ ये साधी के साथ साल बाद प्रेगनेंट हुई है जिसकी वज़े से कृतिका सेंगर मा बनने की वज़े से काफी जादा खुश है वहिने के तंधीर भी पापा बनने की खुशी में काफी जादा एक्साइटेड हो रही है इसी बीच क्या आप जानते हैं कि अभी नेत वीडियो इंस्टाग्राम पर सेयर की है जिसमें वो एक अलगी अंदाज में क्रेजी डांस करते हुए अपने बेबी बंप को फ्लॉंट करती हुए नजर आ रही है जी हां और इसलिए आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अभिनेत्री कृतिका सेंगर ने बेबी बंप को फ्लॉंट करते हुए कैसा डांस करते हुए वीडियो सेयर किया है तो चलिए देर ना करते हुए वीडियो स्टाट करते हैं और जानते हैं कि क्रितिका सेंगर बेबी बंप फ्लॉंट करती हुए कैसी नजर आ रही है पर इससे पहले इनके लिए वीडियो को लाइक करना ना भूले जैसे कि आप सभी जानते हैं कि अभिनेतरी क्रितिका सेंगर ने साल 2014 में बॉलिवुड के थंगा बली यानि के अभिनेता निके तंधीर से साधीर अचाली थी अरब साधी के साथ साल बाद ये अपने पहले बच्चे की मा बनने वाली हैं जी हां आपक में क्रितिका सेंगर ने इंस्टाग्राम पर एक वीडियो सेयर की हैं जिसमें वो बेबी बंप फ्लॉंट करते हुए क्रेजी डान्स करते हुए नजर आ रही हैं जी हां आपको बता दे क्रितिका सेंगर ने कैप्शन में लिखा few months weeks to go और इसी के साथ क्रितिका सेंगर ने बताया कि उनकी डिलेवरी डेट आने ही वाली है अथी क्रितिका सेंगर क्रेजी डान्स करते हुए काफी ज़्यादा खुस भी लग रही है जी हां आपको बता दे इन्होंने रैड कलर की टी सट पैनी हुई है और ये अपने बेबी बंप को फ्लॉंट करते हुए काफी यही है कि इनके परिवार की साथ-साथ-साथ-सको भी इससरी इंतजार है और इनके घर में बहुत ज़ल्द जूनियर अने वाला है इसके अलावा किरतिका सेंगर ने एक इंटर्वियू के दौरान अपनी प्रेगनेंसी से रिलेटेट कुछ भी सेयर और उन्होंने कहा कि उन्हें साधी के साथ साल बाद इतना वरा सर्प्राइज मिला है और उनके परिवार में सब ही लोग काफी जादा एक्साइटेड है जूनियर निकेतन धीर को देखने के लिए साथ ही साल 2021 के करितिका सेंगर ने अपने पती के साथ एक इंस्टा पोस्ट शेयर किया था और कैपसल में लिखा था कि जूनियर धीर 2022 कमिंग दोस्तों आप क्रितिका सेंगर के बेबी को देखने के लिए कितने जादा एक्साइटिड हैं आप हमें अपनी राई कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही टीवी जगत से जुरी ऐसी ही और तमाम खबरों को जानने के लिए को सब्सक्राइब करना ना भूले